क्या बोलेंगे, एक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग जो हो रहा है कि विपक्ष जो बोल रहा है कि bjp जीत गई, एनडीए जीत गया, पर modi जी हार गए। rahul gandhi और congress पार्टी बोले कि modi जी हार गए, बेशक bjp जीत गया हो, एनडीए जीत गया हो, पर modi जी को हमने हरा दिया है।
सर पहली बात तो ये देखो, वो अकेला एक modi के नाम के ऊपर वो 239 सीटें ले आया, सिर्फ भाजपा भाजपा, और ये सारे चोर मुचक्के एक होकर के 233 पार नहीं कर पाए। ठीक है जी, पहले तो इनका यहीं पे ही डाउन हो जाता है। ठीक है, modi जी कहाँ हार गए?
modi जी कैसे हारे?
modi तो सबके दिलों में थे, जिंदा थे और जीत गए, शपथ ग्रहण कर रहे हैं। अभी असली लाले तो इनको तब पड़ेंगे, लोग पहुंच गए हैं, 8.5 लेने, टकाटक टकाटक टकाटक, इनको मिलेगा फका फका फका। और दूसरी बात पे आप आ जाओ, 99 सीट वाले ऐसे खुश हो रहे हैं जैसे एक बच्चा एग्जाम दे करके आता है ना, उसे पता मैं फेलियर हूँ, मेरी औलाद निकम्मी है, वो 33 नंबर ले आता है, वो खुश होता है, हाय मैं पास हो गया। 95% वाला जिसने मेहनत 100 नंबर की करी होती है उसके 95 आ जाता है तो उसे लगता है कहीं ना कहीं मेरे में कमी रह गई 100 नंबर लाने की। 95 नंबर वाला ज्यादा सक्षम होगा या 33 नंबर वाला? ये तो ऐसे उछल रहे हैं जैसे अंधे के आगे रोना अपने नैन खोना, वो हिसाब है congress और विपक्ष के आगे। modi जी क्या पूरे भारत को पता था कि 400 पार जाने वाले हैं? वो तो कुछ हिंदू गद्दार निकल गए, क्या कर सकते हैं। अब तो हमें यह सोचना है कि हमें भारत के बाहर के दुश्मनों से नहीं लड़ना, हमें मुसलमानों का विरोध नहीं करना, हिंदू जो हिंदू का विरोधी है पहले उसको तो सामने लाओ। इतना कुछ दे दिया यूपी की जनता को, ayodhya में जो दो वक्त की रोटी खाने को मोहताज थे ना, आज बिरयानी खा रहे हैं, वेज है, मटर पनीर से कम बात नहीं कर रहे, होटल बन गए उनके, रेस्टोरेंट चल रहे हैं, लेकिन फिर भी शर्म नहीं आई उनको, जाति पे बट गए। modi जी को लगा था शायद 10 साल हो गए मेरे कहने पर, अगर 80 करोड़ लोगों ने झंडा फहर लगा दिया था घर के ऊपर, 50 करोड़ लोगों ने डीपी बदल दी, तो शायद ये सोया हुआ हिंदू जाग गया होगा, ये जाति धर्म से बाहर आ गया होगा। लेकिन इन्होंने अपनी औकात बता दी कि हम जातियों से बाहर नहीं निकलेंगे, चाहे एक एक जाति वर्ग खत्म हो जाए हिंदुस्तान से। ये नहीं
आप बोल रहे हैं कहीं ना कहीं जातिवाद ने इस बार चुनाव को थोड़ा सा bjp को जो डेंट पहुंचा है, जो चोट पहुंची है modi सरकार को, ये जातिवाद ने पहुंचा है।
तो आप क्या सोच रहे हो, ये विपक्ष 233 सीटें ले आया इसलिए खुश हो रहा है, congress 99 सीटें ले आई इसलिए खुश हो रही है। इनका जो एजेंडा था ना जाति में बांटने का, वो सक्षम हो गया, इसलिए ये खुश है। modi जी एक विश्व गुरु बन के, एक सबसे नंबर 1 लीडर बन करके जाति वर्ग को एक नहीं कर पाए आज, इसलिए वो टूटे हुए नजर आ रहे थे। सरकार तो उनकी बन रही है, 303 सीटों पर फिर पहुंच गए वो। टूटे क्यों? क्योंकि जिन हिंदुओं को 10 साल से मैं पिरो रहा था, बता रहा था जागो जागो जागो, आखिरकार आकर के वो मुर्दा लाश ही बन करके निकले।
कारण क्या देखते हैं? आपने जातिवाद बता दिया कि एक कारण है modi जी का जो 400 पार और जो एक मजबूत सरकार बनने की थी, कहीं ना कहीं बैसाखी पे जो सरकार चलेगी। एक और कारण क्या देखते हैं जो इस बार पिछड़ गए थोड़ा?
देखिए, पिछड़ने का यही था कि modi सरकार के जो निर्णय थे ना, जहां तक मैं देख रहा हूं यूपी के अंदर, रामपुर के अंदर 2300 से 2200 वोट था मुस्लिमों का, 100% ठीक है, 536 मकान भी दिए थे बना करके और 0 वोट मिला उनको। अब पहले मैं जब समझता था ना, मैं सोचता था यार ये akhilesh yadav है, लालू यादव है, ये हिंदू, और ये एक अलग धर्म का समर्थन क्यों करते हैं, ऐसा क्या है उनमें। अब मुझे समझ आया कि वो ज्यादा शाणे थे क्योंकि उनके खानदानी राजनीति रहे, खून में राजनीति है उनके, उनको समझ है ये हिंदू तो एक आटे की बोरी के लिए बिक जाएंगे, लेकिन अलग समुदाय अपने खुदा के अलावा किसी के आगे नहीं झुकेगा, चाहे उसको सो निहाल कर दो, इसलिए वो उनके साथ है। इनको पता है इनको तो एक आटे की बोरी में मैं ले आऊंगा, यही हुआ और क्या हुआ? 8,500 का लालच दिया, वो टकाटक टकाटक हो गए उधर।
विपक्ष जो दावे कर रहा है, खासतौर से congress पार्टी और rahul gandhi जी उनमें से, कि bjp जीत गई, हालांकि एनडीए जीत गया, पर modi जी हार गए इस चुनाव में, क्या बोलेंगे?
नहीं, modi जी कहाँ आ रहे? modi जी को तो बढ़िया मैंडेट मिला, 240 सीटें bhartiya janta party ने अकेले दम पे लाई और जनता ने मैंडेट दिया है 240 का। congress का उठा के देख लीजिए, 99 पे सिमट गया कुनबा उनका।
99 में ही तो खुशियां इतनी मना रहे हैं।
वो उनकी जहनीयत है, उनकी गंदी सोच है। वो सोच रहे हैं कि modi जी मैंडेट नहीं ला पाए 272, तो modi जी की वो कमियों को देख रहे हैं। क्यों modi जी की सरकार बनने जा रही है 9 तारीख को, उनका अलायंस उनके साथ है, नायडू है, नीतीश जी हैं, पुराने अटल जी के जमाने।
कमजोर modi जी इस बार प्रधानमंत्री बनेंगे, पर कमजोर प्रधानमंत्री बनेंगे।
कमजोर क्या बनेंगे? उनके कहने से कमजोर बनेंगे। नीतीश जी हैं, चंद्रबाबू जी हैं, और हमारे पास congress से कहीं ज्यादा मैंडेट है। हम काम करेंगे, हमारे लोग हैं, हम बिहार का विकास लेके आगे जाएंगे। बिहार को पीछे छोड़ने का काम किया इन्हीं के लालू यादव में ने, यूपीए की सरकार में क्या होता था? हत्या, अपहरण, लूट, फिरौती। बिहार के लोग यहाँ पलायन का दर्द झेलने को मजबूर हैं। ये rahul gandhi क्या बात करेंगे? 99 पे आप खुश हो रहे हैं, शर्म नहीं आती आपको? 240 का नंबर दिया इस देश की जनता ने, इस देश की सम्मानित जनता ने modi जी को तीसरी बार दिया है। आप सोचिए, लगातार तीसरी बार चुनाव जिताने का काम किया है।
modi जी का जो बोले जा रहा था कि जो हवा बनाई गई थी 400 पार 400 पार, उस हवा की हवा निकल गई है, वो दावे की हवा निकल गई।
नहीं तो ये हवा नहीं बना रहे थे कि modi जी को ये कर देंगे, वो कर देंगे, हरा देंगे, आ नहीं पाएंगे। रोक के दिखा दिया क्या? जनता इनके साथ नहीं है।
तो जा रहा है, रथ रोक दिया modi का, यूपी के अंदर रथ रोक दिया है, महाराष्ट्र के अंदर रथ रोक।
हाँ तो आके शपथ ले ले rahul gandhi, दिल्ली में खुला दरबार है, संविधान के तहत आके शपथ ले ले। बोलती बंद हो गई, शपथ ले लेना। अब modi जी को रोक के दिखा दे संविधान के तहत। 9 तारीख को शपथ लेने जा रहे हैं प्रधान। इनका काम है एक गलत प्रोपेगेंडा फैलाना। ये तो कहते हैं कि संविधान खतरे में था, rahul gandhi संविधान के तहत चुनाव लड़के आए, अब ईवीएम का नाम नहीं ले रहे हैं। इनकी ये पुरानी सोच है। ये किसी को, ये जहां चुनाव जीतते हैं ईवीएम का राग अलापते हैं। आप एक बार भी सुन रहे हैं ईवीएम का? खड़गे जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि नहीं चुनाव तो बहुत बढ़िया हुआ, ये हुआ हुआ। अब ईवीएम में घपला नहीं हो रहा है। अवसरवादी ये लोग हैं, अवसर के साथ ये लोग जुड़ते हैं, अवसर के साथ टूटते हैं। अब modi जी आज देश को लेके चल रहे हैं। modi जी का कोई परिवार है क्या? कोई विरासत है क्या? तो ये तो परिवार को ढोने वाले हैं। modi जी देश के लोग चलने वाले हैं। नंबर नीचे ऊपर होता रहता है।
नतीजे आने के बाद जो विपक्ष खुशियां मना रहा है, rahul gandhi जी बोल रहे हैं modi जी का जो रथ था उसको रोक दिया गया, विपक्ष वाले बोल रहे हैं कि modi जी को कहीं ना कहीं ये चोट पहुंचाया गया है, क्या बोलेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो सभी देशवासियों को इस लोकसभा का जो चुनाव अभी संपन्न हुआ है, इस उत्सव की बहुत बहुत हार्दिक बधाइयाँ। modi जी के नीतियों में विश्वास जताने के लिए देशवासियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने तीसरी बार भी modi जी को मौका दिया है। बात रही congress पार्टी की और rahul gandhi ji की, उनके जश्न मनाने की, तो वो किस चीज़ का जश्न मना रहे हैं मुझे नहीं समझ आ रहा है। खुद 99 के चक्कर में फंस गए हैं rahul gandhi, अपनी congress पार्टी 99 के चक्कर में फंसा ली है उन्होंने, और जो जश्न मना रहे हैं कि modi जी 400 नहीं लेकर आ पाए। congress पार्टी अपना इतिहास उठाकर देखे, सन 1996 के बाद 2024 तक congress पार्टी अपने अकेले दम पर कभी भी 240 का आंकड़ा छू नहीं पाई है, जबकि 240 bhartiya janta party अकेले अपने दम पर, अपने कार्यों के दम पर देशवासियों का दिल जीत कर लेकर आई है।
ये बोले bjp जीत गई, एनडीए जीत गया, पर modi जी हार गए। ये मतलब कैसा कैसे देख रहे हैं जो विपक्ष वाले और congress पार्टी बोल रहे हैं?
modi जी ने चुनाव भी जीता है, modi जी ने देशवासियों का दिल भी जीता है, और modi जी ने न सिर्फ दिल जीता है बल्कि दिल्ली भी जीती है। तो देश की राजधानी दिल्ली में तीसरी बार 7 के 7 सांसद देना बहुत बड़ी उपलब्धि है। और दिल्ली के अंदर जहां पर भ्रष्टाचार से लोग त्रस्त थे, ये rahul gandhi उस congress पार्टी से, उस rahul gandhi से गठबंधन करके बैठकर modi जी का रथ रोकने की कोशिश कर रहे थे। खुद का रथ फंस गया दिल्ली के अंदर ही। अपना रथ गड्ढे में गिरा के rahul gandhi किस बात की खुशियां मना रहे हैं कि 7 की 7 सीटें हारने के बाद भी आप नहीं उभर पाए हो। कन्हैया कुमार जैसा व्यक्ति जिसके ऊपर आपने दाव लगाया, वो लंगड़ा घोड़ा जीता नहीं पाया, अपनी जमानत तक नहीं बचा पाया वो मनोज तिवारी जी के सामने। ऐसे ऐसे लोगों को टिकट देते हो जो देशद्रोहियों के आरोप लगते हैं जिनके ऊपर, जो टुकड़े टुकड़े देश को करने की बात करते हैं और सामने आते हैं कि modi जी को 240 सीटें जो bhartiya janta party अकेले को देश की जनता ने दी है, देश की जनता ने संविधान की और लोकतंत्र की हत्या होने से बचा लिया है, वरना ये लोग लोकतंत्र की हत्या और संविधान की हत्या कर करके सत्ता हासिल करना चाहते थे। ये देश की जनता ने लोकतंत्र की और संविधान की हत्या करने से बचा लिया, इसलिए modi जी को तीसरी बार मौका दिया है।
इस पे क्या बोलेंगे जो rahul gandhi प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बोले कि 30 लाख करोड़ रुपए का जो घोटाला हुआ है, बोले जो नुकसान हुआ है modi जी और अमित शाह जी के कारण हुआ है, और इस पे एक पार्लियामेंट की कमेटी बने और इस पे जांच होनी चाहिए।
देखिए, जुआरी आदमी, सट्टेबाज आदमी हमेशा जुए के सट्टे की बात करेगा। तो rahul gandhi का कितने करोड़ रुपया डूब गया है पहले तो वो बताए, उसके अलायंस का उतने, उसके गठबंधन का कितना डूब गया वो बताए, सुप्रिया श्रीनेत जी का कितना पैसा डूब गया वो बताएं, खड़गे जी का कितना डूब गया वो बताएं। अरे यार, जुआरी आदमी, सट्टेबाज आदमी सिर्फ शेयर मार्केट की बात करेगा। देश कहाँ से कहाँ पहुँच गया वो आंकड़े देश के सामने रखो ना। देश यूपी के अंदर, uttar pradesh के अंदर भारत की जो हमारी सनातन की संस्कृति थी, हमारा ram mandir बना है, उस पर कभी नहीं बोलेंगे।
पर चुनाव तो वहीं से हार गए, ayodhya के अंदर, फैजाबाद के अंदर चुनाव हार गए इस बार bjp.
देखिए, bjp चुनाव हारी है फैजाबाद के अंदर, ayodhya से नहीं हारी है। ayodhya तो तब भी लोगों ने उंगली उठाई थी जब सीता माता को वनवास हुआ था, रामचंद्र जी को वनवास हुआ था, तो ये ayodhya वो त्रेता युग था, ठीक है, उस टाइम पे। और आज की जो ayodhya के जो नगरी है ना, जो वासी हैं, वो नहीं बदले, उनकी सोच नहीं बदली है, वो आज भी उसी पे कायम है।
इनको समय कितना चाहिए ये ले लें, लेकिन वो समय अब आ चुका है कि सनातन संस्कृति पुनर्जागृत हो रही है। और modi जी के तीसरे टर्म के अंदर आप देखिएगा, कड़े और बड़े फैसले लेने वाला narendra modi भारत की सत्ता पर तीसरी बार बैठ गया है। इस बार वो फैसले होंगे भारतवर्ष के अंदर कि पूरा इतिहास लिखा जाएगा और पूरे वर्ल्ड का पूरा वर्ल्ड लाइव टेलीकास्ट देखेगा जब modi इतिहास भरे फैसले लिखेंगे और देशवासियों को गर्व होगा, कोई उनको अफसोस नहीं होगा कि 240 सीटें bhartiya janta party को अकेले क्यों दी।
ठीक है, मैं
modi सरकार बना रहे हैं।
आ रहा हूँ।
और बिल्कुल।
बताइए सर, क्या नाम है आपका,
मेरा नाम कमलेश बंसाली है।
कहाँ से आप?
हम लोग आंध्रा से भाई।
आंध्र प्रदेश से। आंध्र प्रदेश से आप लोग।
हाँ जी।
क्या बोलेंगे, टीडीपी तेलुगु देशम पार्टी चंद्रबाबू नायडू का एक बहुत बड़ा रोल रहने वाला है modi जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने में, क्या बोलेंगे?
हाँ, चंद्रबाबू नायडू तो पहले ही मतलब modi जी के साथ ही थे, उसके बाद में अलग निकले और फिर अब modi जी के साथ आए, तो वो तो 100% modi जी का साथ ही देंगे।
आंध्र प्रदेश वालों ने इस बार congress और या INDIA Alliance पे भरोसा क्यों नहीं किया? पूरी तरीके से एनडीए और bjp पे क्यों भरोसा किया है?
तो congress तो उधर है ही नहीं, टीडीपी और वाईएसआर है। congress का तो वहाँ पे कोई अता पता है नहीं। और मतलब टीडीपी और वाईएसआर में
modi जी को कैसे देखते हैं आंध्र प्रदेश? आप खुद आंध्र प्रदेश से आते हैं, कैसे देखते हैं modi जी को?
modi जी अभी अभी आंध्र प्रदेश में थोड़ा पाँव जमा रहे हैं, इससे पहले वहाँ पे bjp का कुछ भी नहीं था। अभी आप देख लो,
कैसा रहा 10 सालों में modi का सरकार का रूल कैसा रहा, कैसे देखते हैं आंध्र प्रदेश?
हमारे लिए तो modi जी की सरकार बहुत अच्छी है। और ayodhya में जो bjp हारी है इसका बहुत दुख है, क्योंकि ram mandir बनने के बाद में भी हार गई, तो वहाँ के लोग किस प्रकार की सोच रखते हैं इतनी है वहाँ की यूपी की मेरे को आइडिया नहीं है। फिर भी वहाँ से जो वहाँ पे प्रचार नहीं किए बिना भी bjp आनी चाहिए थी, तो वहाँ हारी है, तो इस बात का बहुत बड़ा दुख है हमारे को।